Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्लस वन बायोलॉजी का चैप्टर नंबर फिफ्थ, जो कि है Morphology of Flowering Plant। तो सबसे पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि आखिरकार Morphology का क्या मतलब होता है। So morphology is the branch of the biological science that deals with the study of the forms, size, colour, structure and the relative position of the various parts of the organism. So morphology के बारे में बताया जाता है कि बायोलॉजिकल साइंस का एक ऐसा ब्रांच है जिसमें कि हम एक्सटर्नली चीज़ों को देखने की और समझने की कोशिश करते हैं, हम उसके अंदर नहीं घुस जाते, ठीक है। सिर्फ हम बाहर से देखते हैं कि किसी पर्टिकुलर चीज़ का क्या साइज़ है, क्या कलर है, कैसा सा स्ट्रक्चर है, बाहर से देखने में कैसा लग रहा है, अंदर की बातों से हमें कोई भी मतलब नहीं होता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि यार क्या इंपॉर्टेंस है Morphology की, हम क्यों पढ़ रहे हैं Morphology को, उसके क्या फ़ायदे हैं। सो, बताया जाता है कि knowledge of the morphology is essential for the recognition और the identification of the plant. So आप एक बात बताओ, अगर आपको बहुत सारे प्लांट दे दिए जाएं और मैं कहूँ कि ये किस चीज़ का प्लांट है, तो आप बाहर से देख के तो पहचानोगे। जब तक आपको पता ही नहीं होगा कि भाई कैसा होता है नीम का पत्ता, कैसा होता है पीपल का पत्ता, तो आप तो जान ही नहीं पाओगे, है ना, कि कौन सा प्लांट कैसा है। तो Morphology चीज़ों को पहचानने के लिए बहुत ज़रूरी होती है, चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए ज़रूरी होती है। It gives the information about the range of the variation found in the species. और उससे आपको ये भी पता चलता है कि नीम और बेसिकली अगर जो पीपल है उसमें क्या-क्या अंतर है, वो उसके बारे में भी आपको, अ, मेजरली आइडिया लग जाता है, है ना, बाहर से। तो डेफिशिएंसी एंड टॉक्सिसिटी सिम्टम्स और morphological changes that occur in response to shortage और एक्सेस ऑफ मिनरल्स। मान लीजिए कि आपने बहुत सारा जो है, आपने आपका खेत था उसमें आपने कुछ उगाया हुआ था, उसके अंदर आपने ज़्यादा मिनरल डाल दिया या कम मिनरल डाल दिया, तो उसकी वजह से क्या होता है कि आपके प्लांट्स में मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस आ जाते हैं। तो वो जो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस हैं वो आपके मिनरल की डेफिशिएंसी के कारण भी आ सकते हैं और टॉक्सिसिटी के कारण भी आ सकते हैं। नेक्स्ट जो हमें बात डिस्कस करना होता है that is your parts of flowering plant, कि जो हमारे फ्लावरिंग प्लांट होते हैं नॉर्मली जो आए दिन हम लोग, अ, प्लांट्स वगैरह देखते हैं वो मोस्टली फ्लावरिंग प्लांट्स ही होते हैं, है ना, उनमें फ्लावर ज़रूर होता है। तो बताया जाता है कि जितने भी आपके फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनमें आपका रूट होता है ना, जड़ें होती हैं, तना होता है, पत्तियां होती हैं, फ्लावर होता है, फ्रूट भी होता है। The underground part of the flowering plant are the root system and the portion above the ground forms, uh, form the shoot system. So आपको पता है कि एक प्लांट में क्या होता है कि मान लीजिए ये पत्तियां हैं ऊपर, है ना, और ये ज़मीन है आपका, ज़मीन के नीचे का पार्ट बोला जाता है कि ये आपका रूट सिस्टम है, जबकि ऊपर वाला जो पार्ट है उसको बताया जाता है कि ये आपका क्या होगा, ये आपका शूट सिस्टम हो जाएगा, ठीक है। अब अगर हम बात करें रूट के बारे में, सो वन बाय वन हमें सारे पार्ट्स को डिस्कस करना है। रूट क्या होता है, स्टेम क्या है, लीफ क्या है, ये सारी बातें हम डिस्कस करते हुए चलेंगे।
तो डाइकॉट्स जो हमारे प्लांट्स होते हैं, elongation of the radicle forms the primary root which bears the lateral root of the several order called the secondary root. Tertiary root, primary root along with the lateral root forms the tap root system. Example is the, is the mustard and the gram etcetera. So जो डाइकॉट प्लांट्स होते हैं उनमें क्या होता है कि जो आप मान लीजिए कि आपका डाइकॉट्स प्लांट था, तो यहाँ पे डाइकॉटिलेडन्स मैंने बना दिए हैं। तो यहाँ पे बताया जाता है कि जो सबसे पहले रूट निकला वो आपका मेन रूट होता है, उसमें से बहुत सारी और प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी रूट्स निकलती हैं, ठीक है। और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम टैप रूट सिस्टम कहते हैं, जिसका एग्जाम्पल एनसीईआरटी बताती है मस्टर्ड और ग्राम में पाया जाता है। नेक्स्ट जो एनसीईआरटी डिस्कस करती है कि फिर मोनोकॉट में किस टाइप का रूट होता है। सो मोनोकॉट में बताया जाता है कि आपका फाइब्रस रूट सिस्टम हमें देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी रूट निकलती तो है, लेकिन बाद में क्या होता है कि वहाँ पे उसी बेस ऑफ स्टेम से बहुत सारी और रूट्स निकल आती हैं, जिसको हम फाइब्रस रूट सिस्टम कहते हैं, और जैसा कि आपको गेहूँ में और आपके चावल में देखने को मिलता है। नेक्स्ट आपकी बात बताई जाती है कि कई बार ऐसा भी होता है कि जो रूट है वो arise from the other part of the plant besides the radicle is called the adventitious roots. तो बताया जाता है कि जैसे मान लीजिए कि ये आपका बीज है, तो बीज में से एक मान लो ये रेडिकल है, सो रेडिकल जो होता है उसी से आपकी रूट निकलनी चाहिए, लेकिन अगर रेडिकल से रूट ना निकल के किसी अलग पार्ट से रूट निकल आए तो उसको हम बोलते हैं कि वो आपका एडवेंटिशियस रूट्स होता है। एग्जाम्पल है आपका grass, banyan tree and maize. The main function of the root system are absorption of water. So guys, root system का क्या काम है भाई, बहुत ही कॉमन सेंस की बात है। एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर करना, मिनरल करना from the soil, providing the proper anchorage to the plant parts and storing the reserve food material etcetera. Okay, so ये सारी बातें तो आपको समझ में आ ही जाएंगी। नेक्स्ट हमारी जो बात होती है रीजन ऑफ रूट्स की, कि जो रूट्स होते हैं उनमें कौन-कौन सी रीजन होते हैं उसको हम डिटेल स्टडी करने वाले हैं किसी भी एक पर्टिकुलर रूट की। तो बताया जाता है कि जो आपकी जड़ें होती हैं, the apex of the root is covered by the thimble like structure that is called the root cap. So एक जो रूट होता है उसमें नीचे जो है ना एक मोटा सा ऐसे पार्ट होता है, थोड़ा सा थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर होता है ऐसे करके कवर्ड, उसको बोला जाता है कि वो आपका रूट कैप होता है। और जो रूट कैप होता है उसका काम होता है कि मतलब किस तरीके से जो है ज़मीन के अंदर एंट्री लेनी है, क्योंकि रूट्स तो बहुत नीचे ज़मीन तक जाएंगी, है ना। Above the root cap is the region of the meristematic activity having the small cell with the dense cytoplasm. So root cap जो होता है उसके जस्ट ऊपर अगर हम बात करें, मान लीजिए यहाँ पे आपका रूट कैप था, सो अगर इसके जस्ट ऊपर हम बात करें, यहाँ पे रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी होता है, फिर आपका रीजन ऑफ एलोंगेशन होता है, फिर आपका रीजन ऑफ मैच्योरेशन होता है। रीजन ऑफ मैच्योरेशन में आपके क्या होते हैं कि आपको रूट हेयर्स देखने को मिलते हैं। ओके, यहाँ पे तो यहाँ पे थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। The part of the region of the meristematic activity is the region of elongation where the cells Undergoes the elongation, वो लंबे लंबे होते हैं, अपने साइज में बढ़ जाते हैं और लेंथ ऑफ द रूट भी बढ़ जाती है। रीजन ऑफ मैच्योरेशन में क्या होता है, रूट हेयर्स प्रेजेंट होते हैं जिनका काम होता है कि वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना। नेक्स्ट होता है मॉडिफिकेशन ऑफ रूट, कि रूट की क्या-क्या मॉडिफिकेशंस पॉसिबल हैं। सो रूट के बारे में बताया जाता है कि आपका रूट जो है वो स्टोरेज के लिए मॉडिफाई हो सकता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए मॉडिफाई हो सकता है, एरेशन एंड सपोर्ट के लिए मॉडिफाई हो सकता है। कहते हैं कि जो टैप रूट होता है कैरेट का, टर्निप का, एडवेंटिशियस रूट होता है स्वीट पोटैटो का, वो सब क्या है कि वो सब आपका रूट है, लेकिन वो आपका फूड स्टोर करने के लिए जो है वो उसने अपने आप को मॉडिफाई कर लिया है। ओके, सो प्रॉप रूट जो होता है आपका बनियन का, और जो स्टिल्ट रूट होता है आपके मेज का और शुगर केन का, वो भी जो है सपोर्टिंग रूट होती हैं जो कि आपके lower nodes of the stem से आपको देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें राइजोफोरा में, तो राइजोफोरा में क्या होता है कि आपके न्यूमेटोफोर्स, अ, जो होते हैं वो आपको हेल्प करते हैं to get the oxygen for the respiration as it's grow in the swampy areas. Swampy areas में क्योंकि ये ग्रो करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि इन्हें प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। प्रॉपर ऑक्सीजन ना मिलने के कारण इनकी जड़ें ऊपर की तरफ आ जाती हैं, जिनको हम न्यूमेटोफोर्स के नाम से जानते हैं, और ये आपके राइजोफोरा प्लांट में देखने को मिलता है। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स एज इट इज़ आपको याद कर लेना है बिना कुछ सोचे समझे। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टेम के बारे में, सो स्टेम के बारे में बताया जाता है, भाई तना कौन बच्चा नहीं जानता, सब लोग जानते होंगे। तना क्या होता है, ascending part of the axis bearing the branches, leaves, flower and the fruit, it develop from the plumule of the embryo. और ये क्या होता है कि आपके एम्ब्रियो के प्लूम्यूल से निकलता है, ठीक है। और उसी के अंदर क्या होता है, तने के अंदर ही तो बताओ, तने के अंदर ही तो पत्तियाँ होती हैं, तने के अंदर ही तो छोटे-छोटे फल उगते हैं ना, मैंगो मान लो, ये मैंगो उग रहा है, ठीक है, उसके अलावा फ्लावर्स भी उगते हैं, तो सब कुछ तो तने पे ही हो रहा है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें जो स्टेम होता है उसमें नोड्स पाई जाती हैं और कुछ इंटरनोड्स पाई जाती हैं। बताया जाता है कि स्टेम का वो रीजन जहाँ से कि लीव्स निकलते हैं उनको नोड बोला जाता है, and portion between the two node उसको इंटरनोड्स बोला जाता है। कहते हैं कि जो मेन फंक्शन होता है स्टेम का वो होता है आपका स्प्रेडिंग द ब्रांचेस, कि ब्रांचेस वगैरह को निकालना, लीव्स वगैरह उस पर होती हैं, फ्लावर होते हैं, फ्रूट होते हैं। It's also conduct the water and the mineral. मान लो कि पानी को लेकर जाना है जड़ों से सबसे ऊपर वाले पॉइंट तक, तो उसके लिए भी हेल्प करता है तना, from the root to the leaves and product of the photosynthesis. और मान लीजिए कि जो खाना बना है पत्तियों के अंदर वो आपको जड़ों तक पहुंचाना है, तब भी वो जो है तना हमारा हेल्प करता है। कुछ जो स्टेम होते हैं वो परफॉर्म करते हैं कुछ स्पेशल फंक्शंस को, लाइक स्टोरेज ऑफ फूड करते हैं, कुछ सपोर्ट करने का काम कर रहे हैं, कुछ प्रोटेक्शन दे रहे हैं, तो कुछ वेजिटेटिव प्रोपागेशन कर रहे हैं, है ना। तो अलग-अलग चीज़ों के लिए स्टेम्स भी मॉडिफिकेशंस को शो करते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें मॉडिफिकेशंस ऑफ स्टेम्स की, सो मॉडिफिकेशंस ऑफ स्टेम जो होता है, अंडरग्राउंड स्टेम जो होते हैं पटैटो के, जिंजर के, टर्मरिक के, वो सब मॉडिफाइड हो गए थे फूड को स्टोर करने के लिए, और इसीलिए उन्हें ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन भी कहा जाता है, जो कि उनको अनफेवरेबल कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टेम टेंड्रिल्स की, तो स्टेम टेंड्रिल्स क्या करते हैं कि प्लांट को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं क्लाइंब करने में, जैसे कि आपको ककम्बर के केस में देखने को मिलता है, पंपकिन के केस में देखने को मिलता है और ग्रेप्स के केस में देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक्सिलरी बड जो होते हैं स्टेम के, वो आपके बहुत ही ज़्यादा woody, straight and pointed thorns वाले होते हैं। सिट्रस एंड बॉगनविलिया जो होता है वो बेसिकली इसका एग्जाम्पल होता है। और जो प्लांट्स होते हैं आपके एरिड रीजन्स के, वो मॉडिफाई कर जाते हैं स्टेम्स में। कई बार क्या होता है कि उनकी जो स्टेम्स होती हैं वो फ्लैट सी हो जाती हैं, जैसा कि आपको अपोंशिया में देखने को मिलता है। और कई बार जो होता है फ्लेसी सिलेंड्रिकल हो जाती हैं, जिसको हम यूफोर्बिया में देखने को मिलता है, having the chlorophyll for the photosynthesis. और उसके पास क्या होता है कि फोटोसिंथेसिस करने के लिए जो है क्लोरोफिल भी पाया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें लीफ की, सो लीफ जो होते हैं वो आपके बिल्कुल हरे हरे से होते हैं, है ना, सबको पता है भाई ये तो बात। Dissimilar exogenous lateral flattened outgrowth which is born on the node of the stem and its branches is specialized to the perform photosynthesis. Okay, so leaf जो होता है वो आपके स्टेम के नोड से निकलता है या उसकी ब्रांचेस से निकलता है, और उसका काम होता है फोटोसिंथेसिस करना या खाना बनाना उसका काम होता है, क्योंकि प्लांट्स जो होते हैं वो अपना खाना खुद बनाते हैं, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं है अपने खाने के लिए। लीफ जो होता है वो ओरिजिनेट करता है सूट एपिकल मेरिस्टेम से and arranged in an acropetal order. So leaves क्या होता है ना कि आपके शूट वाले पार्ट से तो निकलता है, जड़ों से थोड़ी ना निकलता है। एक टिपिकल लीफ जो होता है उसके तीन पार्ट्स होते हैं, लीफ बेस होता है, इसके अलावा पेटियोल होता है, लैमिना होता है, है ना, तीन मेजरली पार्ट होते हैं। लीफ जो होता है वो अटैच होता है स्टेम से लीफ बेस के थ्रू, विच may be bear two small leaf like structure called the stipules. और कई बार क्या होता है ना कि लीफ के बेस पे कई बार छोटे छोटे पत्तियों जैसे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, जिनको हम बोलते हैं कि वो आपका क्या है, स्टिप्यूल कहलाता है, ठीक है, स्टिप्यूल कहलाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें मिडल प्रोमिनेंट वेन जो होता है उसको मिड वेन कहते हैं। जो वेन होता है उसके कई सारे फंक्शंस होते हैं, जैसे कि रिजिडिटी प्रोवाइड करना लीफ ब्लेड को and acts as a channel for the transport of water and minerals. So ये क्या करता है कि आपका as a channel for transport of water and mineral भी करता है। जो आपका अरेंजमेंट ऑफ वेन है या वेनलेट है इन द लैमिना, उसको हम वेनेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है, कि जो वेन्स वगैरह आती हैं फिर उसके बाद बहुत सारी वेनलेट्स बनती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, वेनेशन के नाम से जानते हैं। और आपने बचपन से ही पढ़ा होगा कि वेनेशन दो तरह के होते हैं, reticulate venation and parallel venation.
रेटिकुलेट वेनेशन क्या होता है? रेटिकुलेट वेनेशन जो होता है उसमें क्या होता है कि आपकी पत्तियों में एक नेटवर्क टाइप का, जाल टाइप का बना हुआ होता है, उसको हम रेटिकुलेट वेनेशन बोलते हैं। और ये क्या होता है कि आपके डाइकॉट्स में हमें देखने को मिलता है। इरेगुलरली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं वेन्स, कहीं पे मोटा रहेगा कहीं पे पतला रहेगा, ठीक है। कहाँ पे प्रेजेंट होता है, कौन से प्लांट्स में? डाइकॉट्स में प्रेजेंट होता है, जैसे कि आपका ग्राम में, पीस में, बीन्स में और मैंगोस में। ओके, पैरेलल वेनेशन जो है उसमें नेटवर्क एब्सेंट रहता है। वेन्स जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं टू वन अनदर, और इसका जो एग्जाम्पल है that is your all monocots plants, जैसे कि ग्रास होता है, बनाना होता है और राइस होता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि एक जो लीफ होता है उसमें सिंगल या अनडिवाइडेड लैमिना आपको देखने को मिलता है, जिसको हम सिंपल लीफ कहते हैं, ठीक है। तो जो एक सिंगल मान लो आपको ये अब मेरी ब्रांच थी उसमें से एक सिंपल लीफ निकली है, उसको सिंपल लीफ कह देंगे। इंसीजन जो है do not touch the midrib, और इसका एग्जाम्पल क्या होता है आपका मैंगो और गुआवा इसके एग्जाम्पल होते हैं आपके सिंपल लीफ के। लेकिन बताया जाता है कि when the incision of the lamina reach up to the midrib and breaking it into the number of the leaflets, उसको कंपाउंड लीव्स कहते हैं। तो आपने कई बार देखा होगा कि प्लांट्स में क्या होता है कि आपकी इस तरह की लीव्स निकली हुई होती है ना, छोटी छोटी सी, तो इसको हम लोग बोलते हैं कि आपकी कंपाउंड लीव्स होती हैं। In a pinnately compound leaves a number of the leaflets are present on the common axis that is called the neem. तो कई बार क्या होता है कॉमन एक्सिस पे कई सारी पत्तियां होती हैं और कई बार क्या होता है एक पॉइंट पे ही बहुत सारी पत्तियां प्रेजेंट होती हैं। ओके, तो इसको हम पामेटली कंपाउंड लीव्स कहते हैं। और आपको दोनों के एग्जाम्पल लर्न करने हैं मेजरली। पाइनेटली का एग्जाम्पल होता है नीम, पामेटली का एग्जाम्पल होता है सिल्क कॉटन। जो पैटर्न होता है अरेंजमेंट ऑफ लीव्स का ऑन द स्टेम या ब्रांच, उसको फाइलोटेक्सी के नाम से जाना जाता है। जो अल्टरनेट टाइप ऑफ फाइलोटेक्सी होती है उसमें सिंगल लीफ अराइज करता है हर नोड पे, जैसे कि आपको चाइना रोज़ में देखने को मिलता है। तो कभी भी अगर आप पार्क वगैरह में जाते हैं, चाइना रोज़ का प्लांट दिखेगा तो आप उसको एनालाइज कर सकते हैं कि क्या होता है कि हर नोड पर बस एक ही पत्तियां होती हैं, उससे ज़्यादा पत्तियां नहीं होती हैं, और उसको अल्टरनेट टाइप ऑफ फाइलोटेक्सी कहा जाता है। जो अपोजिट टाइप ऑफ फाइलोटेक्सी होता है उसमें एक पेयर्स ऑफ लीव्स निकलती है हर नोड से, और जैसा कि आपको गुआवा में देखने को मिलता है। नेक्स्ट बताया जाता है कि if more than two leaves arise at the node and forms the whorl, उसको हम लोग बोलते हैं कि वो आपकी हॉर्ल फाइलोटेक्सी होती है, और उसका एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एलेस्टोनिया में पाया जाता है, ठीक है। एलेस्टोनिया में क्या होता है, एक ही नोड पे बहुत सारी पत्तियां निकली हुई होती हैं। जो लीव्स होती हैं कई बार वो मॉडिफाइड कर जाती हैं अलग अलग फंक्शंस को करने के लिए। जैसे कि अगर आप मटर में देखेंगे, अगर आपने कभी मटर का पौधा देखा है तो उसमें आप देख पाएंगे कि जो टेंड्रिल्स होते हैं वो क्लाइंबिंग के लिए मॉडिफाई हो गए हैं। वहीं स्पाइंस में क्या होता है, जैसे कैक्टस का प्लांट तो सबने देखा होगा, एलोवेरा देखा होगा वरना, तो एलोवेरा वगैरह में क्या है कि उसकी जो लीव्स हैं वो आपकी मॉडिफाई हो गई हैं और वो कांटों के अंदर चेंज हो गई हैं, उसमें कांटे कांटे से हो गए हैं, ठीक है। और जो आपको वहाँ उसकी पत्तियाँ लगती हैं वो बेसिकली उसका स्टेम होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें what is the means by inflorescence, so inflorescence क्या होता है? The arrangement of flower on the floral axis is term as the inflorescence. तो इन्फ्लोरेसेंस का मतलब होता है किसी भी फ्लोरल एक्सिस पे फ्लावर की क्या अरेंजमेंट है। और दो तरह के इन्फ्लोरेसेंस आपके पॉसिबल होते हैं, पहला होता है आपका रेसमोस, दूसरा हो सकता है साइमोस। रेसमोस के बारे में बताया जाता है कि जो मेन एक्सिस होती है वो लगातार बढ़े जा रही है, बढ़े जा रही है, बढ़े जा रही है, ठीक है, रुक ही नहीं रही। साइमोस में बताया जाता है कि इसमें जो है वो आपका मेन एक्सिस वो एक फ्लावर में टर्मिनेट हो जाता है और इसमें एक लिमिटेड ग्रोथ आपको देखने को मिलती है। अब अगर हम बात करें रेसमोस की, रेसमोस में जो आपके फ्लावर्स होते हैं वो एक्रोपेटल सक्सेशन को शो करते हैं। वहीं साइमोस में क्या होता है कि आपके जो फ्लावर्स होते हैं वो बेसीपेटल सक्सेशन को शो करते हैं। एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करेंगे, रेसमोस के जो एग्जाम्पल्स हैं that is your radish and mustard. Okay, so radish and mustard इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। साइमोस का जो एग्जाम्पल है that is your jasmine and bougainvillea, जो कि काफ़ी ज़्यादा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सो सारे बच्चे इन दोनों एग्जाम्पल्स को अच्छे से याद कर लेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें फ्लावर्स की, सो फ्लावर जो होता है that is your reproductive part of the angiospermic plant. Angiosperm plants में जो रिप्रोडक्टिव वाला पार्ट है उसको हम फ्लावर बोलते हैं, जो कि सेक्सुअल मीन्स ऑफ रिप्रोडक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। असेक्सुअली तो कई बार लीफ से या अलग-अलग चीज़ों से हो सकता है, स्टेम से हो सकता है, रूट से हो सकता है, बट अगर हम बात करें सेक्सुअली कि सेक्सुअली कैसे होगा, तो सेक्सुअली तो वही फ्लावर से ही होगा। एक जो टिपिकल फ्लावर होता है उसके चार हॉल होते हैं, ठीक है, चार पार्ट्स होते हैं बेसिकली उसमें। कैलिक्स होता है, कोरोला होता है, एंड्रोशियम होता है, गायोनोशियम होता है। ओके, जो कि आपने देखा होगा किसी भी फ्लावर में। एक जो फ्लावर होता है उसमें एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम जो होता है, फ्ला अगर एक, एक फ्लावर है, एक फ्लावर है, ठीक है, उसी में एंड्रोशियम भी प्रेजेंट है और उसी में गाइनोशियम भी प्रेजेंट है, उसी में क्या है आपका एंड्रोशियम भी प्रेजेंट है और उसी में क्या है कि आपका गाइनोशियम भी प्रेजेंट है, तो उसको हम बोल देंगे कि वो आपका बाइसेक्सुअल फ्लावर है। लेकिन एक ऐसा फ्लावर जिसमें या तो एंड्रोशियम है या तो गाइनोशियम है, तो उसको आप लोग यूनिसेक्सुअल फ्लावर बोल देंगे, क्योंकि उसमें एक ही सेक्स प्रेजेंट है। नेक्स्ट है कि when the flower can be divided into two equal radial halves in any radii passing through the center of the symmetry of the flower is called the actinomorphic. Okay, so बताया जाता है कि जब फ्लावर आपके डिवाइड किए जाते हैं दो इक्वल रेडियल हाफ्स में, किसी भी रेडियाई से, चाहे किसी भी रेडियाई से उसको कट कर रहे हैं, बट फिर भी वो दो इक्वल हाफ्स में कटे जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं दे रहा है, उसको हम बोलते हैं रेडियल सिमेट्री कहा जाता है उसको, ठीक है। और इसका जो एग्जाम्पल है that is your mustard, dhatura and chilli. तो मस्टर्ड, धतूरा एंड चिली इसका एग्जाम्पल है, जो कि आपको एज इट इज याद कर लेना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें फ्लावर को अगर हम डिवाइड कर पा रहे हैं दो सिमिलर पार्ट्स में लेकिन केवल एक ही प्लेन से, तो उसको जाइगोमॉर्फिक कहा जाता है। जाइगोमॉर्फिक को, अ, जो है उसकी एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, पी, गुलमोहर और कैशिया इसके एग्जाम्पल्स होते हैं।
नेक्स्ट अगर हम बात करें कि when the floral appendages are in the multiple of the 3, 4 और 5, they are called the trimerous, tetramerous and pentamerous respectively, ठीक है। Flower with the bract is called the bracteate, और जिसमें ब्रैक्ट नहीं पाया जाता है उसको ई ब्रैक्टिएट फ्लावर कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो फ्लोरल अपेंडेजेस होते हैं अगर आपके मल्टीपल में 3 4 5 के मल्टीपल में है तो उसको ट्राइमेरस कह दो, इसको टेट्रामेरस कह दो, इसको पेंटामेरस कह दो, दिक्कत क्या ही दे रहा है। फ्लावर विद द ब्रैक्ट, अगर ब्रैक्ट है फ्लावर में तो उसको एक काम करो ब्रैक्टिएट बोल दो, और फ्लावर में अगर ब्रैक्ट नहीं है तो उसको ई ब्रैक्टिएट बोल दो, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट अगर हम बात करें based on the position of the ovary with respect to the other floral part on the thalamus, flower are of the following type. तो कहते हैं कि भाई जो पोजीशन है ओवरी की with respect to the other floral part वो कैसा है, थैलेमस के रिस्पेक्ट में कैसा है, तो उसके हिसाब से हम फ्लावर्स को बांट देते हैं तीन के अंदर, hypogynous, perigynous and epigynous. So hypogynous flower जो होते हैं उसमें क्या होता है, हाइपोगाइनस फ्लावर में क्या होता है कि ओवरी सबसे ऊपर पाई जाती है, ठीक है। जो ओवरी होती है उसको सुपीरियर ओवरी कहा जाता है हाइपोगाइनस के केस में। और अगर एग्जाम्पल्स की बात करें, mustard, brinjal and China rose इसका एग्जाम्पल होता है, जो कि आपको याद ही करना पड़ेगा, आपके पास कोई और दूसरा ऑप्शन है ही नहीं। नेक्स्ट है पेरीगाइनस फ्लावर, और इस चैप्टर में से सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल ही पूछा जाता है, तो आपके पास मतलब आप कुछ कर ही नहीं सकते, आपको एग्जाम्पल ही रटना है बैठ के। आप चाहें तो अपनी एक दीवार पे, अ, सारा कुछ एग्जाम्पल लिख के और लगा दीजिए, डेली डेली सुबह सुबह उठ के पहले उसको पढ़िए, है ना, तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा आपके लिए। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ पेरीगाइनस फ्लावर, पेरीगाइनस फ्लावर में बताया जाता है कि गाइनोसियम जो होता है वो आपके सेंटर पे सिचुएटेड है, एंड जो और सारे पार्ट, पार्ट्स हैं वो आपके रिम, अ, पे प्रेजेंट है एट द सेम हाइट, तो ओवरी को उस केस में हाफ इंफीरियर कहा जाता है। ओके, सो पेरीगाइनस को हाफ इंफीरियर का कंडीशन भी कहा जाता है। ये बात बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट अगर हम बात करें इपीगाइनस फ्लावर की, सो जो इपीगाइनस फ्लावर होता है उसमें क्या होता है कि जो आपका मार्जिन ऑफ द थैलेमस है वो आपका ग्रो करता है to completely cover the ovary. Ovary को इस केस में हम लोग इंफीरियर कहते हैं, ठीक है। सो मार्जिन ऑफ थैलेमस अगर वो ग्रो कर रहा है, ठीक है, कंप्लीटली उसने ग्रो कर दिया, उसने पूरी ओवरी को ही कवर कर डाला, यहाँ तक कि इतना ग्रो किया, तो ओवरी सबसे नीचे हो गई। तो जब ओवरी सबसे नीचे हो गई तो ओवरी को इंफीरियर कह दिया जाता है उस केस के अंदर। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे, calyx is the outermost whorl of the flower, its member are called the sepals. So calyx जो होता है वो आपका आउटरमोस्ट हॉल होता है फ्लावर का, और इसके मेंबर्स को हम लोग सेपल्स कहते हैं, जो कि बचपन से ही आप लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। They are the generally green and leafy. Generally क्या होता है, हरे हरे कलर के होते हैं, पत्तीदार होते हैं। Protect the flower in the bud stage, और बड स्टेज के अंदर जब वो कली के रूप में है तो उसको मतलब थोड़ा सा प्रोटेक्ट करते हैं।
ये आपके गैमोसेपेलस हो सकते हैं, मतलब सेपल्स के साथ वो यूनाइट कर गए हैं, वरना पॉलीसेपेलस हो सकते हैं। सेपल्स सारे के सारे अगर फ्री हैं तो उसको हम बोलते हैं पॉलीसेपेलस, लेकिन अगर सारे के सारे सेपल्स यूनाइट कर गए हैं तो उनको हम लोग गैमोसेपेलस के नाम से जानते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें कोरोला की, तो कोरोला में क्या होता है, आपके पेटल्स प्रेजेंट होते हैं, ब्राइटली कलर के होते हैं, आपने देखा होगा यूजुअली लाल पीले, है ना, और ऐसे ऐसे कलर के फ्लावर देखे होंगे, पर्पल होते हैं, वाइट होते हैं, तो बहुत कलर के होते हैं ना, तो उसी को ही तो पेटल्स कहा जाता है, उसी को तो कोरोला कहा जाता है। और उसी की वजह से जो इंसेक्ट्स होते हैं वो उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, लाल पीले हरे कलर को ले देख कर क्या होता है, हम लोग भी कई बार अट्रैक्ट हो जाते हैं, हमें अट्रैक्ट होने की ज़रूरत नहीं है वैसे, पर हम लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं। They may be gamopetalous and the polypetalous, वो गैमोपेटलस हो सकते हैं या पॉलीपेटलस हो सकते हैं, ठीक है, मतलब या तो वो यूनाइटेड हो सकते हैं या तो वो फ्री हो सकते हैं। इंसेक्ट का तो काम होता है पॉलिनेशन करवाने का, लेकिन ह्यूमन तो क्या करते हैं, फालतू में जाके फ्लावर्स वगैरह को तोड़ के कई बार बर्बादी करने का भी काम करते हैं, ठीक है, जो कि गलत बात है काफ़ी ज़्यादा। यहाँ पे अगर हम बात करें mode of arrangement of sepals या petals in the floral floral world with respect to the another member of the same whorl is called the aestivation. So sepals का क्या अरेंजमेंट है या पेटल्स का क्या अरेंजमेंट है other member of the same whorl के हिसाब से, उसको एस्टिवेशन कहा जाता है। और बताते हैं कि जो वेलवेट एस्टिवेशन होता है उसमें जो हॉल होते हैं सेपल्स या पेटल्स वो एक दूसरे को टच करते हैं एज इन द कैलोट्रॉपिस, ठीक है। वेलवेट में क्या होता है कि जो हॉल ऑफ सेपल्स या पेटल्स है touch the each other as in the Calotropis. In the twisted aestivation the whorl overlap each other as in the China rose, ठीक है। चाइना रोज में तो क्या होता है कि कतई एक दूसरे को एकदम ओवरलैप करते हुए चलते हैं, ऐसे करके एक दूसरे को ओवरलैप करते हुए चलते हैं, वो भी एक बढ़िया पैटर्न में, ठीक है, एक मतलब प्रॉपर पैटर्न में करते हैं, ऐसे नहीं कि किसी भी तरीके से अपना you know करे जा रहे हैं, नहीं। ट्विस्टेड का मतलब है कि कतई एकदम मतलब एक स्पेसिफिक वे में अपने आप को वो करते हैं, ट्विस्ट करते हैं। और उसका एग्जाम्पल होता है चाइना रोज में देखने को मिलता है। इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन की अगर बात करें, मार्जिन में क्या होता है कि जैसे इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन है तो उसमें क्या होता है कि आपका किसी प्रॉपर फैशन में नहीं करते, कभी ऊपर से जा रहा है कभी नीचे से जा रहा है, कोई मतलब सेंस ही नहीं बन रहा कि क्या हो रहा है। ऐसा जो है आपको गुलमोहर में देखने को मिलता है, ठीक है। अगर यहाँ पे हम बात करें वेक्सिलरी, वेक्सिलरी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जिस पे आपको मेन फोकस करते चलना है। और वेक्सिलरी जो होता है वो आपके पीज एंड वीन्स वगैरह में आपको देखने को मिलता है। और इसमें फाइव पेटल्स होते हैं। पहला जो पेटल होता है बहुत ही बड़ा सा होता है, उसको स्टैंडर्ड कहा जाता है, जो कि ओवरलैप करता है दो दूसरे पेटल्स को, जिसको हम विंग कहते हैं, which in turn overlap the two small interior petal. फिर उसके बाद उसके अंदर दो पेटल होते हैं जिसको हम लोग कील कहते हैं प्यार से। और इस तरह के एस्टिवेशन को हम लोग वेक्सिलरी या पेपिलिनोसियस जो है हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो इसके दोनों नाम आप लोग याद कर लेंगे, एग्जाम्पल याद कर लेंगे, बड़े वाले को क्या बोलते हैं वो याद कर लेंगे, उसके नीचे दो जो दो पेटल्स होती हैं उनका क्या नाम है, सबसे एंटीरियर वाली छोटी पेटल्स का क्या नाम होता है, ये सारी की सारी बातें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें एंड्रोशियम की, सो एंड्रोशियम जो होता है वो आपके मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को शो करता है। उसमें स्टेमन्स होते हैं, आपको पता ही होगा, और जो ईच स्टेमन होता है उसमें फिलामेंट एंड एंथर पाया जाता है। सो एक स्टेमन में क्या होता है कि आपका ये, ये जो होता है फिलामेंट होता है, ठीक है, फिलामेंट होता है, उसके बाद उसमें एक बायलॉब्ड एंथर पाया जाता है, ओके, इस तरीके से। तो यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा आपको, ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका एंथर और ये क्या हो जाएगा फिलामेंट, ठीक है, ये क्या हो जाएगा फिलामेंट। नेक्स्ट अगर हम बात करें when the stamens are attached with the petals it is called the epipetalous. कई बार क्या होता है कि स्टेमन ना पेटल से जाकर जुड़ जाती है, उनको हम एपीपेटलस की कंडीशन कहते हैं। एग्जाम्पल है ब्रिंजल। स्टेमन जो होता है फ्री भी हो सकता है, जैसे कि पॉलीएंड्रस कंडीशन कहते हैं। यूनाइटेड भी हो सकता है, जैसे कि मोनोएडल्फस में देखने को मिलता है। यूनाइटेड है लेकिन एक ही बंडल में यूनाइटेड है। अगर दो बंडल में यूनाइटेड है उसको डाईएडल्फस कह दो। दो से ज़्यादा बंडल में भाई जो है आपका क्या है यूनाइटेड है तो उसको पॉलीएडल्फस कह दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट अगर हम बात करें गाइनोशियम की, सो गाइनोशियम के बारे में बताया जाता है female reproductive part of flower होता है। इसमें एक या एक से ज़्यादा कार्पल्स पाई जाती हैं और जो हर कार्पल होता है उसमें स्टिग्मा, स्टाइल या ओवरी प्रेजेंट होता है। When more than the one carpel is present, जब आपका एक से ज़्यादा कार्पल प्रेजेंट होता है तो वो आपका फ्री हो सकता है, ठीक है, हो सकता है कि भाई फ्री हो। एपोकार्पस कंडीशन देखने को मिलती है, जैसा कि लोटस एंड रोज में देखने को मिलता है। कई बार फ्यूज्ड भी देखने को मिलता है, उसको सिनकार्पस की कंडीशन कहते हैं और इसके एग्जाम्पल होते हैं mustard and tomato. Okay, after the fertilization ovule जो होता है वो आपके सीड में चेंज हो जाता है। ओवरी क्या करती है, फ्रूट में चेंज हो जाती है। जिस बच्चे को नहीं पता है ये बात जान लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्लेसेंटेशन की, सो प्लेसेंटेशन जो होता है उसको बोला जाता है arrangement of ovule within the ovary, इसको प्लेसेंटेशन कहा जाता है। एज इट इज़ आपको ये जो डेफिनेशन है याद कर लेनी है कि हाँ भाई ओवरी के अंदर ओव्यूल का कैसा अरेंजमेंट है, इस बात को प्लेसेंटेशन कहते हैं। और जो प्लेसेंटेशन होता है वो कई तरह का हो सकता है, मार्जिनल होता है, एक्साइल होता है, पेराइटल होता है, बेसल होता है, सेंट्रल होता है या फ्री सेंट्रल होता है। अगर एग्जाम्पल की बात करेंगे, सिर्फ एग्जाम्पल ही एग्जाम में पूछा जाता है तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सिर्फ इसी की बात करेंगे हम। जो मार्जिनल टाइप का प्लेसेंटेशन है वो पी में देखने को मिलता है, एक्साइल टाइप का China rose, tomato and lemon में देखने को मिलता है, पेराइटल टाइप का मस्टर्ड एंड आर्चिमोन में देखने को मिलता है, बेसल टाइप का सनफ्लावर और मैरीगोल्ड में, और फ्री सेंट्रल वाला डायंथस एंड प्रीमरोज में देखने को मिलता है। तो आपने देखा होगा कि मटर के दाने कैसे लगे होते हैं किसी भी मटर के उस फली में, तो आपने देखा होगा थोड़े थोड़े गैप में मार्जिन्स में जो है वो उस तरीके से लगे हुए होते हैं। एक्साइल प्रेजेंटेशन की बात करें तो वहाँ पर क्या होता है, कुछ इस तरीके के एक्साइल्स प्रेजेंट होते हैं। पेराइटल की बात करें तो पेरीफेरी पे जो है कुछ ओव्यूल्स पाए जाते हैं। ओके, वेसल का कुछ अपना अलग सा ही सीन है जो कि आप एनसीईआरटी के डायग्राम से देख सकते हैं, कुछ इस टाइप का दिखाया गया है। उसको बस आपको पहचानना हल्का हल्का आना चाहिए, ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें फ्रूट की, सो फ्रूट जो होता है वो क्या होता है, वही सब हर बच्चे जानते हैं फ्रूट क्या होता है, सभी ने खाए होंगे फ्रूट्स, है ना। मैच्योर एंड राइपेंड ओवरी जो होती है जब वो फर्टिलाइज हो जाती है तो उसके बाद वो फ्रूट का फॉर्म में बदल जाती है। If a fruit is formed without fertilization of the ovary उसको पार्थिनोकार्पिक फ्रूट कहते हैं। वैसे तो बोला जाता है कि यार ओवरी से फ्रूट बनता है, पर अगर ओवरी से फ्रूट ना बन के किसी और पार्ट से फ्रूट बन जाए तो उसको तो हम बोलते हैं कि वो आपका फॉल्स फ्रूट है, लेकिन हम उसकी यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि अगर आपका क्या हो, होगा कि अगर आपका बिना फर्टिलाइजेशन के ही फ्रूट बन जाए तो उसको हम पार्थिनोकार्पिक फ्रूट कहते हैं। और ऐसे फ्रूट्स में क्या होता है कि आपका बीज नहीं होता है, जैसे कि केले वगैरह जो है इसके एग्जाम्पल होते हैं। इसका सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो एग्जाम्पल है that is your banana. Okay, banana सभी ने खाए हैं और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है कि फ्रूट जो होता है उसमें क्या होता है, एक बात बताओ, बहुत ही बच्चों वाली बातें करेंगे यहाँ पे। फ्रूट जो होता है उसमें बीज होता है और पेरिकार्प होता है। जो थिक एंड फ्लैशी पेरिकार्प होता है उसमें तीन लेयर होते हैं, एपीकार्प, मीजोकार्प एंड एंडोकार्प। इसको साथ में मिला के पेरिकार्प बोलते हैं। जो डाइकॉट सीड्स होती हैं उनमें एक सीड कोट होता है, एम्ब्रियो होता है। एम्ब्रियो जो होता है उसमें एम्ब्रियोनल एक्सिस होती है, रेडिकल होता है और कॉटिलेडन्स होते हैं। तो किसी भी बीज में आप लोग जानते हैं किसी भी बीज में क्या ही होगा, कॉटिलेडन्स होंगे, उसके ऊपर जो है आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस होगा, रेडिकल होगा, प्लूम्यूल होगा। तो इस तरीके से आपका कुछ प्रेजेंट होता है। सीड कोट जो होता है उसके दो लेयर्स होते हैं, बाहर वाले को टेस्टा बोलते हैं, अंदर वाले को टेगमेन बोलते हैं। हाइलम एक तरह का स्कैर होता है जो कि आपके सीड से अटैच होता है to the ovary. Small pore present होता है हाइलम में जिसको हम माइक्रोपाइल कहते हैं। अबव द हाइलम पाया जाता है, एक छोटा सा छेद टाइप होता है उसको माइक्रोपाइल कहा जाता है। ओके, माइक्रोपाइल से क्या होता है, आपका गैसेस एक्सचेंज वगैरह होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें मोनोकॉट सीड्स की, सो मोनोकॉट सीड्स जो होते हैं उसमें आउटर कवरिंग जो होती है एंडोस्पर्म की, उसको हम लोग बोलते हैं कि उसमें एक प्रोटीनीशियस लेयर पाई जाती है ऊपर से सेपरेट करने के लिए, और उसको हम एल्यूरन लेयर बोलते हैं। इस पर कई बार सवाल आया एग्जाम में, तो इस पर फोकस करना है। सिंगल कॉटिलेडन पाया जाता है मोनोकॉट्स के अंदर, उसको स्क्यूटेलम कहा जाता है। उसमें शॉर्ट सी एक्सिस होती है जो कि आपका प्लोम्यूल एंड रेडिकल होता है। प्लोम्यूल एंड रेडिकल जो होता है वो आपका क्लोज होता है किसी सीड के अंदर, उसको कॉलियोप्टाइल एंड कॉलेरीजा रिस्पेक्टिवली बोला जाता है। प्लोम्यूल के लिए जब पूछेगा तो आप बोल देना कॉलियोप्टाइल, रेडिकल के लिए पूछेगा कॉलेराइजा। ओके, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें semi technical description of a typical flowering plant. So plant जो होता है उसको डिस्क्राइब किया जाता था beginning of its habit, vegetative character, root, stems, leaves, then the floral character, inflorescence and floral part के बारे में भी बात की जाती है।
बताया जाता है कि जो फ्लोरल फार्मूला होता है उसमें कुछ सिंबल्स होते हैं जो कि आपको समझना है। फ्लोरल फार्मूला में क्या होता है, बी आर का मतलब होता है ब्रैक्टिएट। ये आपका कुछ मतलब बस, बस सेट कर दिया गया है, ठीक है, कि हाँ भाई बी आर अगर कहीं पे लिखेंगे तो उसका मतलब ब्रैक्टिएट ही होगा। के का मतलब जो है ना वो कैलिक्स ही होगा, सी का मतलब कोरोला ही होगा, पी का मतलब पेरियंथ ही होगा, ए का मतलब एंड्रोसियम होगा, जी का मतलब गाइनोसियम होगा। फ्यूज़न को हम लोग क्या करेंगे कि आपका विद इन द ब्रैकेट दिखाएंगे, एडहेंशन को जो है by line drawn above the symbol of the floral part इस तरीके से दिखाएंगे। तो मतलब कुछ ऐसी चीज़ें सेट कर दी गई हैं कि हाँ भाई जब भी फ्लोरल फार्मूला लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे। तो बताया जाता है सबसे पहले तो पहली बात तो के सी ए जी के उसमें लिखेंगे, है ना, के सी ए जी के उसमें लिखेंगे। उसके बाद बताया जाता है कि के का क्या मतलब है, सी का क्या मतलब है, ए का क्या मतलब है, जी का क्या मतलब है, बी आर का क्या मतलब है। अगर ऊपर से ऐसे करके बना रखा है छतरी टाइप तो उसका क्या मतलब है। अगर आपके जो है विद इन द ब्रैकेट चीज़ों को हम लोग लिख रहे हैं, फाइव करके ब्रैकेट लिख रहे हैं, कुछ भी करके ब्रैकेट लिख रहे हैं तो उसका क्या मतलब है, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं फ्लोरल फार्मूला के अंदर। सो फैमिली फेवेसी के बारे में बताया जाता है कि फैमिली फेवेसी को प्यार से पेपिलिनिडियाई फैमिली बोलते हैं और यही इसी में जो है आपके ये सब मटर वटर आते हैं, ठीक है। हर्ब्स, श्रब्स एंड ट्रीज वगैरह सारे तरह के प्लांट्स आते हैं। इनकी जो लीव्स होती हैं वो पाइनेटली कंपाउंड लीव्स होती हैं विद रेटिकुलेट वेनेशन होता है, क्योंकि डाइकॉट है तो रेटिकुलेट वेनेशन ही होगा। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें तो इसमें जो है इस फैमिली में सारी की सारी दालें वगैरह आती हैं जो कि हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद है और लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा खाई जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल भी होती हैं। फ्लोरल फार्मूला की बात करेंगे के सी ए जी किस तरीके से लिखेंगे। इसमें क्या होता है कि जो आपका कोरोला होता है, ठीक है, कैलिक्स कोरोला सबको आपको लिखना पड़ता है। पहले तो कैलिक्स लिखेंगे, देन कोरोला लिखेंगे, देन एंड्रोशियम, देन गाइनोशियम, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो है वो आपका बाइसेक्सुअल प्लांट है, वो ये बताया जा रहा है इसके द्वारा, ठीक है। उसके बाद बताया जाता है कि जो कैलिक्स है वो पाँच है। कोरोला के बारे में बताया जा रहा है कि कोरोला जो है वो आपका one plus two plus two की अरेंजमेंट में है, जिसमें कि टू जो अंदर वाला है वो आपका कैसा है, फ्यूज्ड है साथ में थोड़ा सा, है ना। और यहीं पे एंड्रोशियम में बताया जा रहा है कि एंड्रोशियम जो है वो नाइन प्लस वन की अरेंजमेंट में है, नाइन फ्यूज्ड है फिर एक अलग है। गाइनोशियम के बारे में बताया जा रहा है कि सुपीरियर टाइप की ओवरी है और साथ में एक ही गाइनोशियम प्रेजेंट है क्योंकि एक नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आप रीड करना सीख सकते हैं फ्लोरल फार्मूला को। नेक्स्ट है फैमिली सोलेनेसी। फैमिली सोलेनेसी में बताया जाता है कि प्लांट बॉडी कुछ भी हो सकती है यार, प्लांट हो सक प्लांट है तो ट्री हो सकता है, श्रब्स हो सकता है, हर्ब्स होता है। इसको प्यार से पोटैटो फैमिली कहते हैं इसका, क्योंकि मेन जो पॉपुलर एग्जाम्पल है पोटैटो है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा खाते भी है पोटैटो, हर चीज़ में पोटैटो चाहिए, सो इसको पोटैटो फैमिली कहा जाता है। रेटिकुलेट वेनेशन पाई जाती है। लीव्स जो होता है सिंपल या पाइनेटली कंपाउंड लीव्स हो सकते हैं।
Many of them are the source of the food, जैसे कि पोटैटो, टमाटो या ब्रिंजल वगैरह को हम लोग खाने के लिए यूज़ करते हैं। जो आपकी, अ, मसाले हैं, चिलीज एटसेट्रा, वो भी इसी फैमिली में आती है। फ्लोरल फार्मूला की बात करेंगे के सी ए जी, तो भाई फाइव फाइव इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है, हर चीज़ में फाइव फाइव आ रहा है। सो यहाँ पे फाइव जो है कैलिक्स वाले फ्यूज्ड होते हैं, कोरोला भी फ्यूज्ड है, एंडोशियम फाइव है, गाइनोशियम दो है। और यहाँ पर क्या है कि आपको देख पा रहे हैं कि एडहेंशन दिखाया गया है और यहाँ पे फ्यूज्ड चीज़ें काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंट है। नेक्स्ट अगर हम फैमिली की बात करें that is your family Liliaceae. So family Liliaceae को प्यार से लिली फैमिली कहा जाता है। मोनोकॉट्स इसमें सारे के सारे प्लांट्स आते हैं, पेरेनियल हर्ब्स होते हैं, लीव्स, अ, जो होती है उनमें अल्टरनेट टाइप की होती हैं और पैरेलल वेनेशन पाया जाता है। सेंस ऑफ ह्यूमर की बात है, मोनोकॉट्स हैं तो पैरेलल वेनेशन ही पाया जाएगा। फ्लावर जो होते हैं बाइसेक्सुअल होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, सेपल्स एंड पेटल्स जो होते हैं वो आपके एब्सेंट होते हैं, हैविंग द पेरियांथ प्रेजेंट होता है क्योंकि it's include the ornamental plants इसमें पाए जाते हैं जैसे ट्यूलिप। मेडिसिन में अगर बात करें एलोवेरा एंड वेजिटेबल में बात करें कॉल्चिसिन पाया जाता है, कॉल्चिसिन भी पाया जाता है, ठीक है। फ्लोरल फार्मूला क्या है? फ्लोरल फार्मूला यही है कि ब्रैक्टिएट होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक हैं, बाइसेक्सुअल है, पेरियंथ है जो कि थ्री प्लस थ्री की अरेंजमेंट में है, ठीक है। इसके अलावा क्या है, जो गाइनोशियम है वो भी आपका थ्री प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसी के साथ जो है हमारा पूरा का पूरा चैप्टर का द, दी एंड हो जाता है। आई होप कि आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर दे guys. Thank you guys, thanks for watching my video.